मुक्य मंत्री जर्म ठाकुर अपने एक दिवसी दोरे पर धरमशाला पहुंच गए हैं। सदस्य हैं उनसे मुलाकात की जाएगी। साथ ही उन्होंने मंडी जिला पर्षत में भाषपा का अध्यक्ष बनाये जाने पर बेहत प्रसंत जाहिर करते हुए कहा कि मंडी में भाषपा के पास 36 में से 27 पर्षत थे और यही बजा है कि बहां उनकी विचार धारा से तालुक र दोलन चल रहा है वो किसानों का आंदोलन नहीं है किसान तो अपने खेतों में काम कर रहे हैं पूर्मुक्य मंत्री बीरबदर जिंग द्वारा वबिशे में चुनाब ना लड़ने की टिपनी पर मुक्य मंत्रे जाराम ठाकुर ने कहा कि यह सवाल उन्हीं से पूछा जाना चाहिए इसलिए क्योंकि पहले चुनाब ना लड़ने और फिर बाद में चुनाब लड़ने की बात कहकर ब्यंगे की बात कहना अपने आप में ही हासिस्पद है गन है विधाई गन है उन से हमारी इसलाम शुरू होगे बाती है सर मंडी में भी जिला परस्द का अध्यक्स का चुनाब द्रवाकर आए इस तरह हमको प्रसंता है कि हमारे 36 में से 27 लोग जुन करके आए गए और सब समती से निरने हुआ है और अभी तक मुझे लगता कि अ कोई इस बात को अब मानने के लिए त्यार नहीं है कि ये किसान कांदोलन है किसान तो खेतु में काम करता है ये जो लोग इस परकार से सड़कूं पर बैटे हैं जो कानून बेवस्ताओं की धच्चिया उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं ये किसान वही नहीं सकते है और सर इ सब्सक्राइब एसफों के मादेने से खंडन किया गया है क्या कहें जालें इस कहने लेकिन पहले उनने कुछ कहा कि भी अम पिनाव निहीं लडढेंगे बाद पहा कि बिचार करेंगे तो ये मुझे बूछल की राज्नीती में लंबे समय से हैं तो उनके प्रती हमको इस तर झाल झाल